नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बीए सेकेंड ईयर के 3rd semester में आपका सब्जेक्ट history, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो कि बीए एग्जाम में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और बीए सेकेंड ईयर के 3rd semester में आपका सब्जेक्ट history, उसके अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में पता चल सके। भाई दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, जम्मू कश्मीर रियासत पर प्रकाश डालिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो जम्मू कश्मीर रियासत है, पहले क्वेश्चन के अंदर आपको जम्मू कश्मीर रियासत पर प्रकाश डालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, शिमला सम्मेलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो शिमला सम्मेलन हुआ था, दूसरे क्वेश्चन के अंदर आपको शिमला सम्मेलन पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, 1906 से 1916 ईस्वी तक मुस्लिम राजनीति पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि 1906 ईस्वी से लेकर 1916 ईस्वी तक मुस्लिम राजनीति पर क्या करना है, मुस्लिम राजनीति पर एक संक्षिप्त में निबंध लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों के प्रावधानों की विवेचना कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है, यहाँ पर आपको चौथे क्वेश्चन के अंदर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का प्रावधानों की विवेचना करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सार्जेंट शिक्षा योजना की सिफारिशों को लिखिए। पांचों क्वेश्चन कह रहा है जो सार्जेंट शिक्षा योजना की सिफारिश है, पांचवें क्वेश्चन के अंदर आपको सार्जेंट शिक्षा योजना की सिफारिशों को लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, सैडलर कमीशन की सिफारिशों को लिखिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो सैडलर कमीशन की सिफारिश है, छठे क्वेश्चन के अंदर आपको सैडलर कमीशन की सिफारिशों को लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चार्ल्स वुड के शिक्षा संबंधी प्रस्ताव की विशेषताएं बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो चार्ल्स वुड है, चार्ल्स वुड के जो शिक्षा संबंधी प्रस्ताव की विशेषता है, यहाँ पे आपको सातवें क्वेश्चन के अंदर चार्ल्स वुड के शिक्षा संबंधी प्रस्ताव की विशेषताएं बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पे दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ब्रिटिश भारत में रेलवे के विकास का विवरण दीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो ब्रिटिश भारत है, ब्रिटिश भारत में रेलवे का जो विकास हुआ था, यहाँ पे आपको आठवें क्वेश्चन के अंदर ब्रिटिश भारत में रेलवे के विकास का विवरण देना है, यानी कि ब्रिटिश भारत में रेलवे का विकास कैसे हुआ उस विकास का आपको विवरण देना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, बंगाल विभाजन पर एक लेख लिखिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो बंगाल विभाजन हुआ था, नौवें क्वेश्चन के अंदर आपको बंगाल विभाजन पर एक लेख लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लॉर्ड रिपन के शासन संबंधी सुधारों का मूल्यांकन कीजिए। दसवां क्वेश्चन करा है जो लॉर्ड रिपन है, दसवें क्वेश्चन के अंदर आपको लॉर्ड रिपन के शासन संबंधी सुधारों का मूल्यांकन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लॉर्ड कैनिंग के शैक्षिक एवं न्यायिक सुधारों की विवेचना कीजिए। यहाँ पे ग्यारहवां क्वेश्चन कर रहा है जो लॉर्ड कैनिंग है, ग्यारहवें क्वेश्चन के अंदर आपको लॉर्ड कैनिंग के शैक्षिक एवं न्यायिक सुधारों की विवेचना करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, समाज सुधारक के रूप में राजा राम मोहन राय के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है समाज सुधारक के रूप में जो राजा राम मोहन राय के योगदान है, यहाँ पे आपको राजा राम मोहन राय के योगदानों का मूल्यांकन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लॉर्ड कैनिंग के पुलिस व्यवस्था में सुधारों की विवेचना कीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो लॉर्ड कैनिंग के पुलिस व्यवस्था है, यहाँ पे आपको तेरहवें क्वेश्चन के अंदर लॉर्ड कैनिंग के पुलिस व्यवस्था में सुधारों की विवेचना करना है। यानी कि लॉर्ड कैनिंग ने पुलिस व्यवस्था में जो सुधार किया था, यहाँ पे आपको तेरहवें क्वेश्चन के अंदर लॉर्ड कैनिंग के पुलिस व्यवस्था में सुधारों की विवेचना करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, महालवाड़ी प्रथा से आप क्या समझते हैं। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो महालवाड़ी प्रथा होता है, महालवाड़ी प्रथा से आप क्या समझते हैं। चौदहवें क्वेश्चन के अंदर आपको महालवाड़ी प्रथा के बारे में बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अस्थायी बंदोबस्त से आप क्या समझते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अस्थायी बंदोबस्त होता है, अस्थायी बंदोबस्त से आप क्या समझते हैं। पंद्रहवें क्वेश्चन के अंदर आपको अस्थायी बंदोबस्त के बारे में बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, महाराजा रणजीत सिंह के सैन्य प्रबंध पर टिप्पणी लिखिए। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है जो महाराजा रणजीत सिंह है, सोलहवें क्वेश्चन के अंदर आपको महाराजा रणजीत सिंह के सैन्य प्रबंध पर टिप्पणी लिखना है। यानी कि महाराजा रणजीत सिंह के जो सैन्य प्रबंध थे, यहाँ पर आपको सैन्य प्रबंध पर टिप्पणी लिखना है, यानी कि सैन्य प्रबंध के बारे में आपको बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका सत्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पानीपत के तृतीय युद्ध के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए। सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था, पानीपत के तीसरे युद्ध के जो प्रमुख कारण थे, यहाँ पर आपको पानीपत के तीसरे युद्ध के प्रमुख कारणों का उल्लेख करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों अठारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पलासी के युद्ध के परिणामों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अठारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो पलासी के युद्ध हुआ था, पलासी के युद्ध के जो परिणाम हुए थे, यहाँ पर आपको पलासी के युद्ध के परिणामों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों उन्नीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सूरत की संधि का वर्णन कीजिए। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सूरत की संधि हुआ था, उन्नीसवें क्वेश्चन के अंदर आपको सूरत की संधि का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका बीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कर्नाटक का द्वितीय युद्ध एवं परिणाम बताइए। बीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो कर्नाटक का द्वितीय युद्ध हुआ था उसके क्या परिणाम हुए, यहाँ पर आपको कर्नाटक के द्वितीय युद्ध के परिणाम के बारे में बताना है। ये दोस्तों टोटल आपके बीस क्वेश्चन हो गए जो कि आपके लघु उत्तर प्रश्न पूछेंगे। अब दोस्तों आगे हम लोग दीर्घ उत्तर प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों दीर्घ उत्तर प्रश्न पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, बंगाल में ब्रिटिश नीतियों की समीक्षा कीजिए। पहला क्वेश्चन कर रहा है कि जो बंगाल में ब्रिटिश नीति बनाया गया था, यहाँ पर आपको बंगाल में ब्रिटिश नीतियों की समीक्षा करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रादेशिक विस्तार का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है ये वारेन हेस्टिंग्स है, वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में जो ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रादेशिक विस्तार हुआ था, यहाँ पे आपको वारेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रादेशिक विस्तार का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्लासी तथा बक्सर के युद्धों का तुलनात्मक वर्णन करते हुए यह बताए कि भारत के दृष्टिकोण से कौन से युद्ध अधिक निर्णायक साबित हुआ। यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो प्लासी और बक्सर के युद्ध हुआ था, यहाँ पर आपको प्लासी और बक्सर के युद्ध का तुलना करना है और आपको ये बताना है कि भारत के दृष्टिकोण से कौन से युद्ध है कि अधिक निर्णायक साबित हुआ। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, द्वितीय कर्नाटक युद्ध के कारण, महत्व एवं परिणाम का उल्लेख कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो द्वितीय कर्नाटक युद्ध हुआ था, यहाँ पर आपको चौथे क्वेश्चन के अंदर द्वितीय कर्नाटक युद्ध के कारण के बारे में बताना है, उसके महत्व के बारे में बताना है और उसके परिणामों का उल्लेख करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, रैयतवाड़ी तथा महालवाड़ी व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, इसका मूल्यांकन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो रैयतवाड़ी महालवाड़ी व्यवस्था है, रैयतवाड़ी तथा महालवाड़ी व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, उसके बाद आगे कह रहा है कि रैयतवाड़ी और महालवाड़ी व्यवस्था का मूल्यांकन कीजिए। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, अठारह सौ इकसठ के काउंसिल अधिनियम का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन कर रहा है जो अठारह सौ इकसठ के काउंसिल अधिनियम है, यहाँ पे आपको छठे क्वेश्चन के अंदर अठारह सौ इकसठ के काउंसिल अधिनियम का आलोचना करना है, यानी कि अठारह सौ इकसठ के जो काउंसिल अधिनियम है इसकी दोस्तों कमियां निकालना है, इसकी आलोचनात्मक वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पे दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लॉर्ड रिपन के प्रशासनिक सुधारों का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कर रहा है जो लॉर्ड रिपन है, लॉर्ड रिपन के जो प्रशासनिक सुधार है, सातवें क्वेश्चन के अंदर आपको लॉर्ड रिपन के प्रशासनिक सुधारों का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ब्रिटिश काल में रेल यातायात के विकास एवं उसके आर्थिक प्रभाव का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। आठवां क्वेश्चन कर रहा है जो ब्रिटिश काल है, ब्रिटिश काल में रेल यातायात के जो विकास हुआ और उसके जो आर्थिक प्रभाव हुए उसका दोस्तों आलोचनात्मक परीक्षण करना है, यानी कि उसकी कमियां निकालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में अंग्रेजों के अधीन शिक्षा नीति का आलोचनात्मक विवेचन कीजिए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो भारत में अंग्रेजों के अधीन शिक्षा नीति बनाई गई थी, यहाँ पे आपको भारत में अंग्रेजों के अधीन बनाई गई शिक्षा नीति का आलोचना करना है, यानी कि अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई शिक्षा नीति क्या करना है, कमियां निकालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, 1935 के भारत सरकार अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो 1935 के भारत सरकार अधिनियम है, यहाँ पे आपको 1935 के भारत सरकार अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। ये दोस्तों टोटल आपके 10 क्वेश्चन होंगे जो कि आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन दोनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सिरे से मिला करके याद कर लीजिए। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।